नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, जो आप ये देख रहे हैं, ये मेरी नई shopping है। मैंने अपने गार्डन के लिए कुछ पौधे शॉप ख़रीदे हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में इन पौधों को दिखाऊंगा कि कौन से पौधे मैंने लिए हैं और कितने का मुझे कौन सा पौधा पड़ा है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से पौधे को कितने बड़े गमले में लगाना चाहिए। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। कुछ काफ़ी इंटरेस्टिंग पौधे भी हैं जो मैंने पहली बार लिए हैं और आप भी इन्हें लगा सकते हैं अपने यहाँ, बहुत ही ईजिली लग जाते हैं। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। कुछ जो नए पौधे मैंने आप मैंने देखे हैं या मैं नए पौधे लगाने जा रहा हूँ, आप भी देखिए और अगर आपको पसंद आए तो आप भी अपने यहाँ ज़रूर लगाएं। तो आइए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम एक तरफ से चलते हैं। देखिए, मेरे पास कुछ पौधे तो हैं। ये देखिए, ये जो इक्जोरा के प्लांट्स हैं, मैंने तीन नए पौधे ले आया हूँ और मेरे पास पहले से एक पौधा है। आप इसमें देख सकते हैं, ये फ्लावर्स आ रहे हैं। ये कुछ पिंक कलर का है, ये रेड में है, ये रेड कलर के इसमें फ्लावर आ रहे हैं और ये येलो कलर के फ्लावर्स इसमें आ रहे हैं। इसके अलावा मेरी पुरानी वीडियो अगर आप लोगों ने देखी होगी तो मेरे पास वाइट कलर का इक्जोरा है। देखिए, काफ़ी अच्छी ग्रोथ इसमें हो रही है ऑलरेडी। तो ये मेरे पास तीन और नए कलर आ गए इक्जोरा के। काफ़ी अच्छे फ्लावरिंग आते हैं इसमें, पूरा ऊपर फ्लावर ही फ्लावर होता है। तो इक्जोरा मैंने लिया हुआ है। इक्जोरा को लगाने के लिए आप आठ से दस इंच का पॉट ले सकते हैं, बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। छोटे पौधे हैं अभी, जैसे ये पौधे हैं तो इन्हें आप छः इंच के ग्रोथ पॉट में भी लगा सकते हैं। फिर दोस्तों, ये हाइब्रिड गुड़हल है। इसका मेरे पास देसी वैरायटी है और हाइब्रिड में भी दो पौधे हैं, पर ये कलर मुझे काफ़ी खूबसूरत लगा। तो ये एक ये कलर है और ये ये येलो कलर का है। तो ये दोनों भी लिया हुआ है। इसे भी आप 10 इंच के पॉट में बहुत ही ईजिली ग्रो कर सकते हैं। अब मैं रेट की बात बता दूं तो इक्जोरा मुझे करीब 45 से 50 के बीच में एक पौधा पड़ा है और 50-50 के ये हाइब्रिड गुड़हल मुझे एक एक पौधे पड़े हैं। अब इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। तो ये जो पौधा दिख रहा है आपको, इसको डबल चंपा सॉरी डबल चांदनी, जो ये चांदनी का फूल है, ये लेयर में खिलता है तो डबल चांदनी इसे बोलते हैं या फिर इसे क्रेप जैस्मिन के नाम से भी जाना जाता है। तो इसको भी आप लगा सकते हैं। इसके लिए आप कम से कम 10 से 12 इंच का गमला लीजिए और उसमें लगाइए। जो इसके फूल होते हैं बहुत ही खूबसूरत देखने में लगते हैं। और ये पौधा मुझे पड़ा है साठ रुपये का एक पौधा। फिर दोस्तों इधर मैं आपको दिखाऊं, ये जो खूबसूरत सा फूल दिख रहा है, इसके मैंने दो कलर लिए हैं। एक ये पर्पल है जिसमें फ्लावर्स आ रहे हैं अभी, और दूसरा रेड कलर का है जिसमें फ्लावर्स अभी बड्स नहीं बने हैं, जल्दी ही बनेंगे तो उसका अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये दो कलर के लिए हैं, जिसे हम कृष्ण कमल या राखी वेल बोलते हैं। इसके फ्लावर्स देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं और ये फ्लावर्स चूँकि एक ही दिन के लिए होते हैं, मॉर्निंग में खिलते हैं और शाम तक फ्लावर्स फिर खिल के बंद हो जाते हैं। जैसे आप ये देख सकते हैं, इधर ये जो कली है, ये खिल के वापस से बंद हो गई है और अब गिर जाएगी ये। तो काफ़ी खूबसूरत पौधा है और बेल है इसकी, बेल, बेलनुमा ये पौधा है, बेल में चलते हैं। तो अगर आप इसे लगा देते हैं तो आपके गार्डन को काफ़ी एरिया कवर करेगा और काफ़ी अच्छे फ्लावर्स इसमें बहुत हैवी मात्रा में आते हैं और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। इसे आप 12 इंच के गमले में लगाइए और इसकी बेल काफ़ी अच्छी ग्रो करेगी। ये पौधा मुझे सौ रुपये का एक प्लांट पड़ा है। इसके बाद दोस्तों ये है मुसंडा। तीन कलर में मैंने लिया हुआ है मुसंडा। एक आप ये देख सकते हैं, ये पिंकिश में है और ये रेड कलर है और इसके अलावा ये एक वाइट कलर में। तो तीन कलर मैंने लिया हुआ है और ये तीनों ही पौधे मुझे करीब करीब साठ से सत्तर के बीच में एक पौधा पड़ा हुआ है और इसे भी आप आठ से दस इंच के गमले में बहुत ही ईजिली लगा सकते हैं। फूलों से पूरा पत्ता जो है, पत्ते ढक जाते हैं, फूल फूल ऊपर दिखाई देते हैं। ये जो फ्लावर्स भी हैं, ये भी पत्ते टाइप के ही हैं। तो ये काफ़ी खूबसूरत लुक आपके गार्डन को देते हैं। हालाँकि इसमें फ्रेगरेंस नहीं होती है। इसके बाद दोस्तों मैं ये दिखाऊं, ये देखिए आप, अलमंडा की एक मिनी वैरायटी है, जिसके पौधे ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं छोटे छोटे पौधे होते हैं और उसमें जो फ्लावर्स भी आते हैं वो भी छोटे ही आते हैं। तो मैं आपको दिखाऊं, ये फ्लावर्स देखिए, ये छोटे काफ़ी छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं, लेकिन फूल काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसमें आते हैं। इसे आप आठ से दस इंच के गमले में लगा सकते हैं। ये पौधा मुझे सत्तर रुपये का पड़ा हुआ है और मैं इसका जो दूसरा वैरायटी है वो भी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये जो इसका पौधे वाला वैरायटी है, ये इसके फ्लावर्स आप देखिए कितने हैवी हैं। इसमें एक कलर और मेरे पास लगा हुआ है, ये देखिए मैजेंटा कलर है और ये भी पौधा काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है। दोनों मेरे पास पहले से लगे हुए थे, तो जो मिनी वैरायटी थी वो मेरे पास थी नहीं, वो मुझे लेना था, दिख गया तो मैंने ले लिया है। इसके साथ इसकी एक वैरायटी और आती है जो क्रीपर होती है, वो बेल होती हैं और वो फैलती हैं। तो फिलहाल मैंने ये दो पौधे जो पहले से लगाए हुए हैं और एक मुझे जो मिनी वैरायटी दिखा, ड्वार्फ वैरायटी, काफ़ी खूबसूरत फूल इसमें आ रहे हैं अभी से। और इनके लिए मैंने आपको गमला बता दिया, आठ से दस इंच के गमले में इसे लगा सकते हैं अभी, क्योंकि ये ड्वार्फ वैरायटी है तो बहुत ही अच्छे फ्लावर्स उसमें प्रोड्यूस करता रहेगा। फिर दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ये मुझे फर्स्ट टाइम देखने को मिला पौधा, लेकिन काफ़ी खूबसूरत देखने को लग रहा है। इसका नाम है दोस्तों चाइना डॉल। आप देख सकते हैं इस प्रकार इसमें गुच्छों में फूल आते हैं और इसमें हल्की फ्रेगरेंस होती है, लाइट फ्रेगरेंस होती है, बहुत तेज़ फ्रेगरेंस तो नहीं कह सकते, पर इसमें लाइट फ्रेगरेंस होती है। और फूल देखिए कितनी खूबसूरत वाइट कलर और हल्का पिंकिश में है और अंदर इसके जो है येलो कलर की लाइनिंग दिख रही है। देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है और गुच्छों में फूल आ रहे हैं। इसे भी आठ से दस इंच के गमले में आप लगा सकते हैं और ढेर सारे फूल आपको इसमें मिलेंगे। ये मुझे सौ रुपये का एक पौधा पड़ा है।
फिर दोस्तों आप ये देख रहे हैं, ये चंपा का पौधा है। तो चंपा का पौधा आप बोलेंगे कि ये तो हर जगह मिल जाता है, कटिंग्स भी ईजिली लग जाती है, पर ये पौधा बाकी जो चंपा के पौधे हैं उनमें फ्रेगरेंस बहुत ना के बराबर होती है, इसमें फ्रेगरेंस काफ़ी अच्छी मात्रा में है, तो इससे खुशबू काफ़ी फैल रही है। तो मैं, मैंने भी जब देखा तो मुझे काफ़ी पसंद आया ये पौधा, क्योंकि चंपा वैसे भी देखने में काफ़ी खूबसूरत होता है जब फ्लावरिंग करता है, और जब उसमें खुशबू हो तो वो और अच्छा हो, हो जाता है। तो इसलिए मैं ये पौधा ले आया हूँ। ये पौधा मुझे नब्बे रुपये का दिया है नर्सरी वाले ने। तो इसे आप 10 से 12 इंच के पॉट में लगाइए और अगर जब इसमें फ्लावर्स अच्छी मात्रा में खिल जाएँगे तो गार्डन भी काफ़ी महकने लगेगा। फिर दोस्तों ये टिकोमा मेरे पास तीन कलर, चार कलर पहले से थे, ये पांचवा कलर जिसकी मैंने कटिंग भी लगाई हुई है, पर कटिंग अभी प्रोपेगेट नहीं हुई है और मुझे काफ़ी पहले से ये कलर चाहिए था तो मिल गया, मैं नर्सरी से ले आया। अस्सी रुपये का मिला है मुझे, काफ़ी बड़ा पौधा है और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग इसमें आ रही है। बारह इंच का पॉट अगर इसे हम देते हैं तो वो इसके लिए बहुत ही पर्याप्त होगा। अब दोस्तों इससे आगे आते हैं तो ये आप देख सकते हैं मधुकामनी। मधुकामनी भी बेल में होती है और जो बुश वैरायटी होती है, ये मैंने बुश वैरायटी ले रखा है और इसमें फ्लावर्स भी आ रहे हैं। मेरे पास मधुकामनी पहले से भी है, ये थोड़ा ड्राई हो गया था तो इसकी केयर करने के बाद फिर से हरा हुआ है, लेकिन अब इसमें फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं। तो ये मधुकामनी है, ये साठ रुपये का एक पौधा पड़ा मुझे। इसके अलावा मैं आपको दिखाऊं तो ये कुछ इंडोर प्लांट्स हैं और साथ में ये देखिए, ये जो है बड़ी इलायची का पौधा है। छोटी इलायची तो मेरे पास लगी हुई है और उसमें फ्लावर्स भी आते रहते हैं, पर अभी तक फल तो नहीं मिला मुझे। ये बड़ी इलायची का पौधा है, फर्स्ट टाइम मुझे मिला है तो मैंने इसे ले लिया है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। अभी चूँकि बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं तो इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे करीब करीब आठ से दस इंच के पॉट में। जब उसमें ज़्यादा बुश इसका ये बहुत घना हो जाएगा तो वहाँ से फिर हम इसे बड़े गमले में ट्रांसफ़र करेंगे। फ़िलहाल अभी हम इसे आठ इंच के गमले में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये पौधा मुझे पड़ा है सत्तर रुपये में। फिर दोस्तों ये देखिए, ये है काली मिर्च, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इसकी और ये भी मुझे पड़ा है साठ रुपये का एक पौधा पड़ा है काली मिर्च का। और इसे हम लगाएंगे अभी फ़िलहाल जो शुरुआती स्टेज है, इस स्टेज में हम इसे लगाएंगे आठ इंच के पॉट में। जब पौधा इसकी बेल चलती है, जब बेल थोड़ी बड़ी हो जाएगी, पौधा थोड़ा हैवी होगा, तो फिर इसे हम ट्रांसप्लांट करेंगे और 12 से 14 इंच के पॉट में लगाएंगे, जो इसके लिए सफिशियंट होगा। इसके बाद दोस्तों ये नया पौधा जो दूसरा दिख रहा है मेरे पास, ये है करौंदे का पौधा, जो रेड वाला करौंदा आता है उसका पौधा है। ये मुझे चालीस रुपये में पड़ा है और इसे भी आप 10 से 12 इंच के गमले में लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छे से चलेगा।
अब जो ये पौधा देख रहे हैं आप, शायद आप में से ज़्यादातर लोग इसे जानते होंगे, ये अजवाइन का पौधा है। और चूँकि काफ़ी जगहों पे ये कहा जाता है कि ये सिर्फ फ्रेगरेंस आती है अजवाइन की, एक्चुअल अजवाइन नहीं होता है, पर अब मैं इसे लगा के देखेंगे हम लोग कि है अजवाइन या नहीं, पर इसके पत्तों में जो फ्रेगरेंस है वो पूरी अजवाइन की ही फ्रेगरेंस है। नर्सरी वाले से मैंने बात की तो वो बोल रहा था कि इसमें छोटे छोटे अजवाइन आते हैं, पर अब जो इसका रिजल्ट होगा वो देखा जाएगा। फिर दोस्तों ये देखिए, ये संतरे का पौधा है, इसमें एक छोटा सा संतरा लगा भी हुआ है। हालांकि नर्सरी में सबको पता है कि नर्सरी वालों के पास काफ़ी अच्छे से पौधे ग्रो करते हैं, उनमें फल छोटे छोटे पौधे में आते हैं, चूँकि ग्राफ्टेड कटिंग से लगाए हुए पौधे हैं। तो देखने में अच्छा लगा और थोड़ा यूनिक सा था तो मैंने ले लिया है। अब इसे लगा के देखते हैं कि क्या रिजल्ट इसमें हमें अपने यहाँ घर पे मिलता है। तो मैं इसे फ़िलहाल अभी आठ इंच के पॉट में लगाऊंगा, आठ से दस इंच के। जब पौधा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो इसे फिर ट्रांसप्लांट कर देंगे। अब दोस्तों जो बहुत ही रेयर प्लांट मैंने पहली बार देखा और पहली बार लिया है, ये है बादाम का पौधा। और अब अपने यहाँ उत्तर भारत में भी काफ़ी ज़्यादा इसे लोग पसंद करने लगे हैं, लगाने लगे हैं। तो मुझे नर्सरी में मिल गया तो मैं भी ले आया। बारह इंच के पॉट में इसे हम लगाएंगे और ये पौधा मुझे पड़ा है करीब एक सौ बीस रुपये का। तो आप देख सकते हैं बादाम का पौधा है। देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है, कैसे चलता है या नहीं चलता है। इसके बाद दोस्तों ये एक पौधा मैं आपको दिखाऊं, ये भी पौधा काफ़ी यूनिक है, रुद्राक्ष का पौधा है और इसे हम अभी स्टार्टिंग स्टेज पे लगाएंगे करीब दस इंच के गमले में। और जब पौधा थोड़ा बड़ा हो जाएगा, चूँकि ये काफ़ी हैवी पौधा होता है, जब पौधा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो इसे हम चौदह से सोलह इंच के गमले में ट्रांसप्लांट कर देंगे। रुद्राक्ष आते हैं, मैंने देखा है पौधों में, पर हमारे यहाँ क्या रिजल्ट होता है ये समय बताएगा। ये पौधा मुझे पड़ा है करीब डेढ़ सौ रुपये का रुद्राक्ष का पौधा। इसके अलावा दोस्तों ये कुछ इंडोर प्लांट, मेरे पास क्रोटन के कुछ प्लांट्स थे, पर ये थोड़ी सी अलग टेक्सचर लगा इसके पत्तों का, तो मैं इसे ले आया। एक ये है और दूसरा आप ये देख सकते हैं, इसके पत्तों की बनावट भी काफ़ी अच्छी है, देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, मल्टी कलर में है। तो ये दोनों ही पौधे मुझे एक सौ बीस बीस के पड़े हैं, अच्छे पौधे हैं, बड़े पौधे हैं। इसके अलावा ये जो लास्ट पौधा है मेरी शॉपिंग का आज का, वो है दोस्तों, वो है दोस्तों डम्बकेन या डेफिन बेकिया का, जिसे हम दोनों ही नामों से जानते हैं। मेरे पास ऑलरेडी इसके दो तीन पौधे हैं, पर उनकी जो लीफ की साइज़ है वो काफ़ी छोटी है। मतलब आप ये कह सकते हैं इस पत, इस पौधे की पत्तियां जो दिख रही हैं आपको, इसकी हाफ हाफ। ये काफ़ी बड़े पत्ते दिखे। अभी ये पौधा काफ़ी छोटा है, जब ये बड़ा होगा, थोड़ा सा इसमें ग्रोथ आएगा, तो ये पत्तियां आपको इससे भी काफ़ी बड़ी बड़ी देखने को मिलेंगी। तो ये पौधा चूँकि वैरायटी तो वही है, पर जो लीव्स काफ़ी बड़े बड़े हैं, इसकी वजह से इसकी खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो मैं इसे ले आया हूँ और ये बहुत ही अच्छे से प्रोपोगेट कर सकते हैं। हम एक एक पौधे से कई पौधे बना सकते हैं। छोटे वाले पौधे में मैंने एक पौधे से कई पौधे बनाए भी हैं। तो इसे भी मैं इसी पर्पज़ से ले आया हूँ कि एक पौधे से हम कई पौधे बनाएँगे, क्योंकि ये पौधे जो हैं, ये काफ़ी कॉस्टली होते हैं। डेढ़ सौ रुपये का मुझे एक पौधा दिया है नर्सरी वाले ने। तो अभी इससे हम और भी पौधे प्रोपोगेट करेंगे। ये इंडोर प्लांट है और बहुत ही अच्छी मात्रा में ऑक्सीजन को रिलीज़ करता है। तो इसे भी मैं ले आया हूँ। अगर आप भी चाहते हैं तो अपने गार्डन में ये इंडोर प्लांट ज़रूर लगाएँ जो कि ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। आज के टाइम पे ऑक्सीजन की ज़रूरत हम सभी को बहुत अधिक मात्रा में है। तो ये दोस्तों कुछ शॉपिंग थी मेरी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर इनमें से आपको भी कुछ पसंद आए तो आप भी लेके आएँ। और ये जो सीज़न चल रहा है बारिश का दोस्तों, ये किसी पौधे को लगाने का, ख़रीदने का सबसे अच्छा सीज़न होता है, जिसमें आप पौधों को ट्रांसप्लांट करते हैं तो उनके हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होते ही होते हैं। तो दोस्तों अगर शॉपिंग अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। बहुत बहुत धन्यवाद।